यह राहत की बात है कि देश के कुछ हिसों में कोरोना के बढ़ते मामलोग के मुकाबले दिल्ली में इसका कहर कम होता दिख रहा है और इसके मद्दे नजर सरकार इससे संबंदित पापंदियों में नर्मी बरतने के मामले में किरम से आगे बढ़ रही है लेकिन पिछले करीब डिड़ साल के दोरान कोरोना संकर्मन की जैसी प्रेकरती देखने में आई है उसमें यह ध्यान रखने की जरूरत होगी की कोई ऐसी लापरवाही ने हो जिससे इस्तिती फिर बिगड़ जाए गुर तलब है कि दिली में सरकार ने एक सितंबर से स्कूल कॉलेज और कोचिंग संस्थानों को खोलने का फैसला किया है शुरू में नोवी से बारवी तक कक्षा के लिए स्कूल खुलेंगे इसके बाद आठ सितंबर से छटी से आठवी कक्षा के विध्यारतियों को भी अविभावकों की अनिवार्य मंजूरी के साथ स्कूल आने की इजाजत होगी हालां की स्कूल या संस्थान की ओर से अभी ऐसी कोई बाध्यता नहीं ला दी जाएगी जो बच्चों को स्कूल आने के लिए बाध्य करे सरकार का यह फैसला राजधानी में कोरोना संकर्मन के गिरम से गिरते मामलों के मद्दे नजर सामने आया है सार्वजनिक जीवन की अन्यकति विधियों में छूट दिये जाने के मुकाबले स्कूल कोलिज को खोले जाने को लेकर अब तक स्वयभाविक हिचक बनी हुई थी क्योंकि बच्चों और विध्यारतियों के बीच संकर्मन को लेकर सबको सबसे ज़्यादे चिंता थी दर असल दिली में दूसरी लहर का जोर कम होने के बाद खास तोर पर पिछले करीब एक पकवाडे से संकर्मितों और गंभीर इस्तिती में पहुँचने या फिर मरने वालों की तादाद में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है बलकि रहत के ऐसे मोके भी आए जिस दिन किसी की भी मोत नहीं हुई हालांकि यह आसंका भी जताई गई की कोरोना विसानूं के संकर्मण की तीसरी लहर आ सकती है और उसमें बच्चों पर ज़्याद खतरा होगा लेकिन कई ऐसे आकलनों में खतरा कम होने की बात भी कही गई अब पिछले कई दिनों के आकले को देखते हुए यह उमीद बंधी है कि संकर्मण की तीर्वता सायद कमजोर पड़े ऐसे में हर इस्तर पर जोकसी बरतते हुए आम जन जीवन में सहजता लाने की और बड़ा जा सकता है यो भी बाजार और अन्य आर्थिक या सारवजनिक गती विदियों में कोरुना नियमों के पालन के साथ कई इस्तरों पर राहत दी गई है इससे पहले उत्तर प्रदेश बिहार राजिस्थान गुजरात हरियाना सहित कई राजियों में सरकारों ने चरणबद तरीके से इस्कूलों को खोलने का फैसला किया है लेकिन देश में संकर्मन की रफ्तार हर वक्त चिन्ता पैदा करती है दिल्ली में यह माना गया कि सभी इस्तरों पर सावधानी बरत कर सेक्षणिक संस्थानों का संचालन सुरू किया जा सकता है सायद ठाज के आकड़ों के आकलन के आधार पर दिल्ली आपदा प्रयबंधन प्राधिकरण और विसिसग्य समीती ने दिल्ली में स्कूल कोलेज और कोचिंग खोलने को लेकर ताजा फैसला लिया इसके अलावा दिल्ली सरकार के एक सर्विक्षण में भी सत्तर फीसद विध्यारतियों के माता पिता ने इसकूल खोलने के पक्ष में अपनी राय जाहिर की यह सही है कि बीते साल मार्च से लेकर इस साल मई तक महामारी को लेकर देश भर को भी तिरासदी जेलनी पड़ी उसकी इस्मृतियां लोगों को सार्वजनिक जीवन में जरूरत से ज्याद सावधनी बरतने पर मजबूर कर रही है लेकिन यह भी तत्य है कि जोखिम का सामना करते हुए अगर जन जीवन को कम से कम अनिवारिय इस्तर तक सहज नहीं बनाया गया तो बाद में कई चीजों को सभालना मुश्किल हो जाएगा इसलिए आर्थिक और दूसरी सामाजिक सार्वजनिक गतिविधियों को सामानिय बनाने के साथ साथ सरकार अगर इस्कूल कोलिजों को खोलने को लेकर भी सरोकार दरसा रही है तो यह अच्छी बात है मगर हर इस्तर पर बिना किसी चूक के सावधानी बरतने की जरूरत है ताकि महामारी की इस्तिती नियंत्रण में रहे